Hello friends, welcome to our YouTube channel current study centre. Friends, आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। फ्रेंड्स, मैं आप लोग को बता दूँ ना, फाइनली railway ने ये चीज़ डिसाइड कर दिया है, ये चीज़ कंफर्म कर दिया है कि rrb जो ग्रुप डी की भर्ती आने वाली है, जो railway में ग्रुप डी की लेवल वन की भर्ती जो आने वाली है, उसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, ठीक है, टेंथ पास रहेगा कि आईटीआई रहेगा, ये चीज़ क्लियर कर दिया है आर railway मिनिस्ट्री ने, ठीक है, railway मंत्रालय की तरफ से ये चीज़ क्लियर कर दिया गया है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को इसी चीज़ के रिगार्डिंग मैं आप लोगों को कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं कि railway में आईटीआई लागू रहेगा कि टेंथ पास लागू रहेगा, क्या किया गया है, सारा संपूर्ण जानकारी आप लोग को इस वीडियो में दूंगा। बस आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा बिना स्किप किए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आप लोगों को बता दूँ ना फ्रेंड्स, मैं इस चैनल पर एक नेक्स्ट वीडियो लेने लेके आ रहा हूँ जिसमें मैंने आरपीएफ के लिए आरटीआई लगाया था कि आरपीएफ एसआई के लिए टोटल कितने फॉर्म फिलअप हुए हैं, उस डाटा को आप लोग देख के चौंक जाइएगा। मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, मैं बता दूंगा आप लोगों को ना, आरपीएफ में करीब बहुत ही मतलब कि कम कंपटीशन रहने वाला है आरपीएफ एसआई में, ठीक है, ठीक है, क्योंकि कैटेगरी वाइज अगर मैंने कैटेगरी वाइज डाटा के लिए आरटीआई लगाया था, जो कि कैटेगरी वाइज डाटा का भी आरटीआई का रिप्लाई दे दिया है, किस category OBC, general, SC, ST, EWS, किस किस कैटेगरी में कितना फॉर्म फिलअप हुआ है, सारा संपूर्ण जानकारी मुझे मिल चुका है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो लेके आ रहा हूँ आरपीएफ एसआई के लिए, आप लोग उस वीडियो को देखना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं आप लोग बता दूँ, RRB ग्रुप डी नई भर्ती 2024 के लिए railway ऑफिशियल नोटिस जारी जो की, किया है, ठीक है। और ये ऑफिशियल नोटिस ये है आप लोगों का, मैं आप लोगों का नेक्स्ट वीडियो पेज पे दिखाऊंगा। टेंथ क्वालिफिकेशन रहेगा कि आरटीआई रखेगा, मैं सारा कुछ बता रहा हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, बस देखिए, ठीक है। सॉरी, आप लोग देखिए, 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 चलिए वीडियो स्टार्ट करें। देखिए, आप लोग को मैं बता दूँ कि एक स्टूडेंट थे जो कि आरटीआई लगाया था, ठीक है, आरटीआई लगाया था railway में, और जिन्होंने जवाब मांगा था कि RRB ग्रुप डी के लिए क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, ठीक है, क्वालिफिकेशन में कोई बदलाव किया गया है कि नहीं किया गया, मैं संपूर्ण जानकारी आप लोगों को दूंगा। देखिए, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग सब्जेक्ट में सप्लाई, देखिए, for information under section six of the right of information act 2005, यानी कि आरटीआई एक्ट 2005 है, ठीक है। Your application are dated दस चार दो हज़ार चौबीस, यानी दस अक्टूबर चार दस दो हज़ार चौबीस ऑनलाइन पोर्टल, ठीक है, मतलब चार दस दो हज़ार चौबीस के आरटीआई का इनको रिप्लाई मिला है, ठीक है। इन्होंने पहला क्वेश्चन पूछा था, देखिए यहाँ पर in response to your above refer जो कि एक एप्लीकेशन है regarding supply of information which has receive the this office on दस दस दो हज़ार चौबीस, दस दस दो हज़ार चौबीस को ऑफिस में रिसीव हुआ था, जिसके बाद से इन्होंने इसका रिप्लाई दिया है, ठीक है। दस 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 अक्टूबर को पूछा था what is the minimum educational qualification for level one. Level one का मतलब होता है ग्रुप डी, ठीक है, लेवल वन ग्रुप डी, देखिए यहाँ पर लिखा भी है group D for open market recruitment revert back in details, ठीक है। तो इन्होंने पूछा है कि मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है RRB ग्रुप डी के लिए, ठीक है, ग्रुप डी की जो न्यू भर्ती आने वाली है उसके लिए मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए, और एक इन्होंने एक और क्वेश्चन पूछा था साथ ही में, in level one group D what is the educational qualification of technical department like civil engineer, mechanical, electrical, S N T department, ठीक है। मैंने इसी क्वेश्चन को इन्होंने घुमा फिरा के पूछा था, दो तरह से पूछा है, ठीक है।
तो मैं आप लोग बता दूं इन दोनों, जैसे कि इनका क्वेश्चन करने का अर्थ ये है कि railway ग्रुप डी के लिए क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है, मिनिमम आईटीआई रखा गया है कि टेंथ रखा गया है, ये क्वेश्चन में ये पूछना चाहते हैं, ठीक है। इन्होंने आरटीआई लगाया था और railway का जवाब क्या आया है, देखिए, the minimum educational qualification for all further recruitment will be notified after पंद्रह छः दो हज़ार उन्नीस, यानी कि पंद्रह छः दो हज़ार उन्नीस के बाद लेवल वन के लिए जितनी भी वैकेंसीज आएंगी ना लेवल वन के लिए सेवेंथ सीपीसी पे मैट्रिक्स में, और आप लोगों में बात करूँ टेक्निकल डिपार्टमेंट हो गया, civil engineering department, mechanical, electrical, signal, telecom department, catering wings and railway में, इन सभी पोस्टों के लिए ना क्या किया गया है आप लोगों को मैं बता दे रहा हूँ। टेंथ पास, देखिए यहाँ पर लिखा भी गया है, tenth will be tenth pass plus national apprenticeship, tenth pass और अप्रेंटिस चाहिए आप लोगों का, ठीक है। मैं आप लोगों को बता दूं टेंथ पास प्लस में सीसीए आप लोगों के पास होना चाहिए, टेस्ट अप्रेंटिसशिप, या फिर टेंथ पास प्लस में आईटीआई होना चाहिए, ठीक है। देखिए यहाँ पर लिखा गया है और टेंथ पास प्लस आईटीआई, ठीक है। तो आप लोगों को मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि फाइनली railway ने ये क्लियर कर दिया है, ठीक है, कि railway में आई जो ग्रुप डी की पोस्ट आने वाली है उसमें आप लोग का आईटीआई रहेगा कि नहीं रहेगा, तो मैं आप लोग को बता दूं रहेगा। और कौन-कौन सी पोस्ट पे आईटीआई रहेगा, ठीक है, आईटीआई तो civil engineer, mechanical engineer, electrical engineer, signal and telecom department, catering wings में, इन सभी में डिपार्टमेंट में आईटीआई लागू रहेगा। और इन आईटीआई, और आप लोग मैं अभी एक चार्ट भी दिखाऊंगा जिसमें किस किस पोस्ट के लिए आईटीआई लागू, जो कि आईटीआई लागू कर दिया गया है, और किस पोस्ट के लिए आईटीआई बचा हुआ है, जो कि नॉर्मल मतलब कि दस क्लास पास बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, टेंथ क्लास पास बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। आगे मैं एक चार्ट दिखाऊंगा आप लोगों को कंपेयर करके, ठीक है। तो आप लोग को उस वीडियो को बस इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा बिना स्किप किए हुए। तो देखिए मैं आप लोगों को क्लियर बता दे रहा हूँ ना फ्रेंड्स, अब ग्रुप डी में आप लोगों का नौकरी लेना है तो आप लोगों के पास आईटीआई टेंथ प्लस आईटीआई होना चाहिए, या फिर टेंथ पास प्लस सीसीए होना चाहिए, आप लोगों के पास अप्रेंटिसशिप होना चाहिए। इतना दो क्वालिफिकेशन आप लोगों के पास मस्ट कर दिया गया, जरूरी कर दिया गया है, ठीक है। चलिए अगली आप लोग को एक चीज़ दिखाता हूँ डाटा में आप लोगों को कौन कौन सी पोस्ट के लिए टेंथ पास रहती है, ठीक है, और कौन कौन सी पोस्ट के लिए आईटीआई लागू रहता है। देखिए कौन कौन सी डिपार्टमेंट है, देखिए जैसे कि मैं अभी टिक मार रहा हूँ, जो जो टिक मारूंगा उसको देखिए, जैसे कि असिस्टेंट वर्कशॉप मैकेनिकल डिपार्टमेंट की आईटीआई रहेगी इसमें, असिस्टेंट ब्रिज इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की आईटीआई रहेगी, ठीक है, असिस्टेंट सी एंड डब्ल्यू इसमें भी आईटीआई रहेगी, ठीक है। देखिए उसके बाद से आप लोग का आ जाता है असिस्टेंट लोको सीड मैकेनिकल डिपार्टमेंट के अंदर आता है, इसमें भी आईटीआई लागू है। असिस्टेंट लोको सीड इलेक्ट्रिकल, इसमें भी आईटीआई लागू रहेगा, ठीक है। असिस्टेंट ऑपरेशन, ठीक है, इलेक्ट्रिकल, ये भी आईटीआई लागू रहेगा, ठीक है। उसके बाद से असिस्टेंट सिग्नल एंड टेलीकॉम, इसमें भी आईटीआई लागू रहेगा, ठीक है। उसके बाद असिस्टेंट ट्रैफिक मशीन, इसमें भी इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में आता है, आईटीआई लागू रहेगा। सिग्नल टेलीकॉम एसी, उसके बाद से टीआरडी, ये सब इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में आता है, ये भी आईटीआई लागू रहेगा। Assistant workshop, assistant workshop assistant, इसमें इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में आता है, ये भी आईटीआई लागू रहेगा। Track maintainer grade four engineering department में आता है, ये भी आईटीआई लागू रहेगा। तो मतलब आप लोग का सीधा सीधा सत्रह पोस्ट देखिए 2019 में भर्ती में निकली थी, सत्रह पोस्ट में से मात्र एक ये और एक ये, दो पोस्ट ऐसी हैं जिसमें टेंथ पास वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म, बस टेंथ पास वाले बच्चे, ठीक है। बाकी सभी पोस्टों पे आईटीआई लागू रहेगी, मतलब पंद्रह पोस्ट ऐसी है जिसमें आईटीआई लागू कर दिया गया है, ठीक है। देख सकते हैं आप लोग। और कौन-कौन सी बची पोस्ट है तो आप लोग मैं उस डाटा को भी दिखा देता हूँ। देखिए जैसे कि ये हॉस्पिटल असिस्टेंट सोलह नंबर की पोस्ट है, ये मेडिकल डिपार्टमेंट के अंतर्गत आती है, इसमें आईटीआई नहीं रहेगा, ओनली टेंथ पास बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट पॉइंटमैन ट्रैफिक डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है, इसमें भी आईटीआई लागू नहीं रहेगा, इसमें भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं टेंथ वाले। और उसके बाद असिस्टेंट डिपोट, इसमें भी स्टोर डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है, इसमें भी आईटीआई लागू नहीं रहेगा, नॉर्मल बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो सर तीसरा देखिए तीन पोस्ट ऐसी निकल के आ रही हैं जिसमें से आईटीआई लागू रहेगा नहीं रहेगा, और चौदह पोस्टों पे आईटीआई लागू कर दिया गया। और इन चौदह पोस्ट का मैं बात कर रहा हूँ ना फ्रेंड्स, अगर सौ वैकेंसी आएगी नहीं तो अस्सी से पचासी वैकेंसी ना ये आईटीआई वाले पर ही रहेगी। मैं आप लोगों को लिख के दे रहा हूँ ये गारंटी, क्योंकि ये इसी पोस्ट का ज़्यादा डिमांड रहता है railway में, इन्हीं सभी पोस्टों का, ठीक है। आप लोग 2019 वैकेंसी टेबल खोल के देख लीजिएगा, बहुत कम असिस्ट हॉस्पिटल असिस्टेंट की पोस्ट देखने को मिलेगी, बहुत कम आप लोगों को सी एन डब्ल्यू देखने को मिलेगा, बहुत कम आप लोगों को असिस्टेंट पॉइंटमैन की देखने को मिलेगी, ठीक है। तो आप लोगों को मात्र अगर सौ वैकेंसी निकली है ग्रुप डी में तो सौ में से दस से पंद्रह वैकेंसी परसेंट वैकेंसीज ही आप लोगों के लिए एलिजिबल रहेगा टेंथ वालों के लिए। मतलब कुल मिला जुला के कहें तो टेंथ वालों के लिए बहुत कंपटीशन होने वाला है ग्रुप डी की वैकेंसी में, ठीक है। मैं आप लोग को ये चीज़ बता दे रहा हूँ। अगर आप लोग के पास आईटीआई है तो आप लोग तो नॉर्मल है और कंपटीशन भी उतना नहीं रहेगा, क्योंकि बहुत से बच्चे आईटीआई नहीं किए हुए हैं, जिसके कारण से नॉर्मल की तुलना में कंपटीशन बहुत लो हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप लोग के पास ओनली टेंथ पास है ना, तो सीधा सीधी मैं आप लोगों को कहूँगा इसको छोड़िए और आप लोग एन टी पी सी की तैयारी में लग जाइए, ठीक है। और एन टी पी सी की तैयारी से ही ग्रुप डी में आप लोग का हो जाएगा काम। आप लोग सीधा सीधी एन टी पी सी की तैयारी में लग जाइए, हाँ, क्योंकि आप लोग की वैकेंसी ही नहीं निकलेगी। दस हज़ार वैकेंसी निकलेगी तो दस हज़ार में आप लोग का आठ हज़ार उन्हीं का रहेगा जो डिपार्टमेंट है आप लोगों का, ये आईटीआई वालों का। दो हज़ार पंद्रह सौ वैकेंसी आप लोगों के लिए बचेगी, तो उसमें कंपटीशन पूरे इंडिया में, तो उसमें कंपटीशन सोच सकते हैं आप लोग किस लेवल का होगा, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं। अब बाकी आगे आप लोग का डिसीजन है कि आप लोग किस अकॉर्डिंग करना चाहते हैं क्या कुछ। मैं आप लोगों के खुद एक मैं जो भी एक, एक आप लोग का इन्फॉर्मेशन दिया हूँ, मैं खुद अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के आधार पर दिया हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आप लोग को इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी कन्फ्यूजन हो, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए वीडियो कहीं पे एंड करते हैं, और नेक्स्ट वीडियो देखना ना भूलिएगा। मैं आरपीएफ एसआई में कितने टोटल फॉर्म फिलअप हुए हैं मैं डाटा उसका लेके आ रहा हूँ, ठीक है। आरटीआई लगाया था, आरटीआई का रिप्लाई मिल चुका है railway की तरफ से, तो उसका डाटा मैं संपूर्ण आप लोगों को दे दूंगा। बस वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ताकि जैसे ही उस वीडियो को अपलोड करूँगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक जाए, ठीक है। चलिए वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.